हेलो दोस्तों, मैं हूं Shikha और welcome है आपका मेरे चैनल DAMN DELICIOUS में। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूं Aadra Special Thali, जो कि बिहार की फेमस थाली है। इसमें हम बनाएंगे दाल वाली पूरी, चावल की खीर और दही वाली बैंगन की सब्जी। ये सारी रेसिपीज़ मैं आप लोगों के साथ शेयर कर चुकी हूँ। अगर आप अलग-अलग देखना चाहते हो तो उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दी हूँ, आप वहाँ से जाके फुल वीडियो देख सकते हो। तो चलिए Aadra Special Thali बनाना शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। Aadra Special Thali बनाने के लिए सबसे पहले हम बनाएंगे चने की दाल। तो यहाँ पे मैं चने का दाल ली हूँ, आप इसके जगह मूंग की दाल भी ले सकते हो। फिर हम इसे अच्छे से धो लेंगे। धोने के बाद हम इसी कप से डेढ़ कप पानी इसमें डालेंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे नमक। तो नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार डालिए। फिर हम इसमें डालेंगे एक चम्मच सरसों का तेल, एक चम्मच हल्दी पाउडर। फिर हम इसे गैस पे चढ़ाकर छः से सात सीटी लगाएंगे दाल को अच्छे से पकाने के लिए। दाल जब तक पकेगा तब तक हमने यहाँ पे सब्जी को कट करके रखे हैं। दही वाली बैंगन की सब्जी बनाने के लिए बैंगन को मैं इस तरीके से कट की हूँ और इसके बाद हम मसाला पीस लेंगे। तो मैं यहाँ पे मसाले में प्याज, टमाटर, लहसुन ये सारा मिक्सी के जार में रखी हूँ और उसके बाद मैं कढ़ाई में डाल देती हूँ तेल। तेल जब तक गर्म होगा तब तक हम मसाले को पीस लेंगे। तो यहाँ पे देखिए मसाला पिसा गया। उसके बाद हम बैंगन को तेल में फ्राई कर लेंगे। तो बैंगन को हमें ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, हल्का ब्राउन फ्राई करना है। जब ये हल्का सॉफ्ट हो जाएगा तो फिर हम इसे निकाल लेंगे। तो मैं इसे ढककर दो मिनट तक पकाई हूँ। अब आप देख सकते हो नॉर्मली बैंगन अच्छे से फ्राई हो चुका है और इसका कलर भी परफेक्ट हो गया। तो इसे मैं निकाल देती हूँ। इसके बाद हम कढ़ाई में डालेंगे तेल, एक चम्मच जीरा, मेथी का पत्ता और इसके बाद हरी मिर्च। इन सबको ब्राउन होने देंगे। फिर हम इसमें डालेंगे पिसा हुआ मसाला जो हमने ग्राइंडर में पीसा था। फिर हम दही वाला मसाला बनाएंगे। तो यहाँ पे मैं दो चम्मच दही ली हूँ, अमूल की दही है, आप नॉर्मल जो भी दही यूज़ करते हो आप ले सकते हो। उसके बाद हम इसमें डालेंगे मसाला, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला। इन सबको अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है और फिर हम इसमें थोड़े से पानी डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दही में मसाला मैं इसलिए ऐड कर रही हूँ ताकि दही फटे ना सब्जी में डालने के बाद। तो अब आप देख सकते हो मसाला अच्छे से भुना चुका है। तो अब हम इसमें दही वाला मसाला ऐड कर देंगे और उसी कटोरी से एक कटोरी पानी इसमें ऐड कर देंगे। फिर हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। नमक हमें अभी नहीं डालना है, बाद में नमक डालेंगे। फिर मैं इसमें डाली धनिया का पत्ता और फिर वापस से इसे अच्छे से मिला लेंगे। अब कुकर में सीटी अच्छे से लग चुका था जैसा कि आप सबने देखा, और इसे अब मैं खोल लेती हूँ। सावधानी से इसका ढक्कन खोल लें। और अब दाल भी मैं आपको दिखा देती हूँ, अच्छे से पक चुका है, ये देखिए। तो अब हम दाल को भून लेंगे। तो यहाँ पे मैं दो चम्मच तेल में एक चम्मच जीरा डाली और एक तेज पत्ता, काली मिर्च, चार इलायची, ये सारा कूट के डाली और पाँच छः हरी मिर्च बारीक कट करके इन सबको हम थोड़े से ब्राउन कर लेंगे। फिर हम इसमें डालेंगे चने का दाल जो हमने बनाया है और इसे हम चार से पाँच मिनट तक कढ़ाई में भूनेंगे। तो यहाँ पे देखिए जब तक ग्रेवी पक रहा है ना तब तक हम चने की दाल को भून लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए इसे इस तरीके से मिक्स करके अच्छे से हमें भूनना है, हर तरफ से इसे मिलाकर अच्छे से भूने। तो इसे हमें हाई फ्लेम पे भूनना है ताकि दाल जो है अच्छे से भुना है। तो यहाँ पे मैं डाली धनिया का पत्ता फ्रेश कटा हुआ और फिर हम इसे इस तरीके से मिला देंगे और मिलाने के बाद हम इसे एक मिनट तक पकाएंगे। अब ये अच्छे से पक चुका है तो अब हम गैस को ऑफ करके इसे हम एक थाली में निकाल लेंगे और इस थाली में हम दाल को इस तरीके से फैला देंगे ताकि दाल जल्दी से ठंडा हो जाए, इसे हम पूड़ी में भर सकें। तो देखिए दाल बनकर रेडी है और अब आप देख सकते हैं ग्रेवी भी अच्छे से खौल रहा है। तो अब हम इसमें डालेंगे नमक। तो नमक बाद में इसलिए डालते हैं ताकि नमक डालने से भी दही फट जाते हैं, इसलिए हम नमक भी बाद में ऐड करते हैं। तो इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें डालेंगे फ्राई किया हुआ बैंगन और उसके बाद हम इसे हल्के हाथों से हर तरफ से उलटते पलटते हुए मिलाएंगे ताकि बैंगन जो है ग्रेवी में अच्छे से मिक्स हो जाए। और फिर हम इसे ढक कर दो मिनट तक लो फ्लेम पे पकाएंगे। तो जब तक बैंगन की सब्ज़ी पकेगी तब तक हम एक साइड पे खीर बना लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैं यहाँ पे अरवा चावल ली हूँ, खीर वाला चावल। इसे अच्छे से हमें धो लेना है। चावल को धोने के बाद चावल में बिल्कुल भी पानी मत रहने दीजिएगा। जब तक मैं चावल धो रही थी तब तक मैं गैस पे दूध को उबलने के लिए चढ़ाई थी। आप देख सकते हो खीर पकाने में लगभग हमें 10 मिनट लगेंगे लो फ्लेम पे। तो यहाँ पे मैं चावल डाल दी जब दूध उबल गया तो, और उसके बाद हम इसे मिला लेंगे और लो फ्लेम करके इसे पकाएंगे। तो दोनों साइड पे अभी मैं सब्जी और खीर बना रही हूँ। तो इधर मैं आटा गूंद लेती हूँ। तो मैं यहाँ पे आटा ली हूँ 500 ग्राम, आप अपने अकॉर्डिंग ले लीजिएगा। आटे में मैं पहले कुछ भी नहीं डाली थी, आप चाहो तो जो भी आपका मन हो आप डाल सकते हो। मैं यहाँ पे थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल डाली। अब आप देख सकते हो लगभग सात मिनट हो चुके हैं और खीर बहुत ही अच्छे से पक चुका है, लेकिन हम इसे दो मिनट तक और पकाएंगे। उसके बाद मैं इसमें डाल दी चीनी। तो चीनी आप अपने टेस्ट के अनुसार डालिएगा और फिर हम इसे अच्छे से मिक्स करके दो से तीन मिनट तक लो फ्लेम पे और पकाएंगे। अब आप देख सकते हो दो मिनट हो चुका, तो मैं इसमें डाल रही हूँ ड्राई फ्रूट्स। तो ड्राई फ्रूट्स जो आपको पसंद हो आप वो इसमें ऐड कर सकते हो। फिर हम इसे अच्छे से मिक्स करके एक मिनट तक पकाएंगे। फिर हम गैस को कर देंगे ऑफ और इसे हम ठंडा कर लेंगे। अब आप देख सकते हो दाल भी बन गया, आटा भी गूंदा गया। तो अब हम पूड़ी बना लेते हैं। तो पूड़ी आप अगर फ्राई करके खाना चाहते हो तो फ्राई करके भी बना सकते हैं, या फिर आप, आप दाल वाले पराठा जो होते हैं ना बेल कर, जिनको तेल ज़्यादा नहीं खाना है तो उनको आप बेल कर भी पूरी दे सकते हो। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से गुलाई करना है आटा का और इसमें हम डालेंगे दाल वाला मसाला। फिर इसे हर तरफ से घुमाकर बीच में इसे दबा देंगे। उसके बाद हम इसमें परथन लगाकर चकले पे बेल लेंगे। तो मैं पूरी को फ्राई करने वाली हूँ, इसलिए मैं छोटा सेप बना रही हूँ। आप अगर तवे पे सेकने वाले हो तो इसे बड़ा पराठा जैसे बनाते हैं ना, उस तरीके से आप बना सकते हो। तो ये देखिए इस तरीके से हमें सारी पूड़ियों को बेल लेना है, फिर हम इसे फ्राई करेंगे। तो मैं यहाँ पे रिफाइंड ऑयल यूज़ कर रही हूँ, आप जो तेल यूज़ करते हो आप वो इसमें डाल सकते हो। तो तेल गर्म हो जाएगा तो फिर हम इसमें डालेंगे पूरी और इसे हमें मीडियम लो फ्लेम पे पकाना है। हाई फ्लेम करके पूरी को बिल्कुल भी मत पकाइएगा, नहीं तो ये ऊपर से तो ब्राउन हो जाएगा बट अंदर से ये अच्छे से पकेगा नहीं। तो इसे आप मीडियम लो फ्लेम पे ही पकाइएगा तो बहुत ही अच्छी सॉफ्ट और क्रिस्पी पूरी बनेगी, बहुत ही टेस्टी। तो यहाँ पे देखिए पूरी मैं फ्राई कर चुकी हूँ, आप देख सकते हो इसका कलर भी कितना परफेक्ट आया है, हर तरफ से लाइट ब्राउन कलर। तो इसी तरीके से हम सारी पूरियों को फ्राई कर लेंगे एक एक करके। ये देखिए कितनी फुली फुली पूरियाँ बनी है, बहुत ही सिंपल और इजी रेसिपी है। तो पूरी मैंने फ्राई कर लिया। तो अब मैं खीर एक बर्तन में निकाली हूँ, इसके ऊपर से थोड़ा सा गार्निश कर रही हूँ मैं ड्राई फ्रूट से। और उसके बाद हम बैंगन को भी थोड़ा सा डेकोरेट कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए दही वाली बैंगन की सब्जी के ऊपर मैं डाली दो चम्मच दही और फ्रेश कटा हुआ धनिया। तो फाइनली अब सारी चीज़ें बनकर रेडी है। तो अब हम थाली सजा लेंगे। तो यहाँ पे मैं ली हूँ एक प्लेट, इसमें हम डालेंगे खीर, उसके बाद हम डालेंगे दही वाली बैंगन की सब्जी, दो पूड़ी और आम कट करके, अदरा स्पेशल में आम तो चाहिए ही चाहिए। इसके बाद हम इसमें डालेंगे दो स्लाइस प्याज, आधा नींबू और एक हरी मिर्च। तो लीजिए अदरा स्पेशल थाली बनकर रेडी है। आप इसे वेज थाली भी कह सकते हो। तो देखा आप सबने, झटपट से अदरा स्पेशल थाली बनकर रेडी हो गई। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको अदरा स्पेशल थाली रेसिपीज़ पसंद आई हो। तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और जो मेरे चैनल पे न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा बेल आइकन के साथ, ताकि जो भी मैं रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye, take care, thanks for watching.